राजशी की उपराजधानी नाकपुर वैसे तो कई चीजों की वजह से मशूर है लेकिन इन दिनों बढ़ती आपरादिक गतिवीदियों की वजह से भी नाकपुर को चाना चारा है इस चीज में भी महिला सुरक्षा पर भी कई सवाल या निशान खड़े हो रहे है ऐसा है जानते हैं हमारे इस रिपोर्ट में शहर में दिन प्रते दिन आपरादिक गतिवीदियों में व्रदी होती देखी जारी है इसी बीच हमेशा ही राज़ की उपराजधानी में महिला सुरक्षा को लेकर बात की जाये तो कई ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जो हमेशा ही महिल सुरक्षा पर प्रश्चन खड़ी करती है इसी बीच हाली में शहर में वाडी थाना अंतरगत आने वाले इलाके से एक 65 वर्षे महिला के साथ बलतकार की घटना सामने आई थी ये मामला भी सुलजा ही नहीं था कि अमजरी पुलिस थाना अंतरगत अब एक ऐसा मामला सामने जो फिर शहर में महिलाओं की सुरक्षा पर सवाल खड़े करता है पुलिस सूतरों से प्राप्त जानकारी के अनुसार आरूपी फैजान शेक और 17 वर्षे पीरित युफ्ती के बीच सोशल मीडिया के जरिये दोस्ती हुई थी जिसके पश्यात एक कारी को आरूपी फैजा 2017 पर 17 वर्षी फैजान के दोस्त आरूपी नुमान के साथ केमपस से जाफर नगर आरूपी साजित शेक के फ्लैट पर गई थी जिस दोरान उन लोगों ने वहाँ शरापपाटी की पाटी के बाद आरूपी नुमान ने पीरित को उसके दोस्त के घर इन बरड़ी पुलिस परिजन की शराब पाटी हुई उसके पश्यात आरूपियों ने पीडिता को रजनीगंदा में एमडी मिलाकर उसे दी जिसके बाद पीडिता एमडी के नशे में आने के बाद आरूपियों ने पीडित युफ्ती के साथ चाररिक दुशकर्म किया और इस पूरे घटना करम के तुरंथी अमजरी पूलिस थाना अंतरगत इसकी शिकायत दर्च कराई इस संधर में पूलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने अधिक जानकारी साचा की आठ महीने ची आहे अशा प्रात्मिक वाटते परन्तु त्या बदल तपास शुरू आहे मुलीन चे ओड़क फेस्बुक माध्यमानी आनि सोशल मीडिया चे माध्यमानी पूलान सोबत जुनी ओड़क होती आनि त्या मदे घटना घटल्या चे करते अधा तपास शुरू आ इस मामले में सभी आरूपी अभी फरार हैं और शहर पुलिस के कई आला धीकारी इस मामले की जाच में चुटे हुए हैं वहीं जब बात वाड़ी वाली घटना की करें तो उस मामले में एक आरूपी फरार है तो एक को गरफतार किया गया है हालाकि संपून वाकिये से फिर एक बार उपरास्थानी नाकपूर में महिला सुरक्षा को लेकर कई सवाल या निशान खड़े हुए हैं कैमरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ दिशाटवा बीसी न्यूस नाकपूर